Welcome to our channel 4G School, a smart way of learning through technology. My English Book 3, Standard 3. Priya in the Village, Part 1. आज के सबक में हम पढ़ेंगे Priya in the village, village यानी कि गांव, प्रिया गांव में, ये उसका Part 1 है। इसे शुरू से आखिर तक कंप्लीट देखें। Priya in the village part 1. Listen carefully, look into your book and say with me. गौर से सुनो, किताब में देखकर मेरे साथ दोहराओ। Hi, I am Priya. I live in a small village. इसमें प्रिया कह रही है कि मैं प्रिया हूँ और मैं एक छोटे से गांव में रहती हूँ। विलेज मतलब गांव। There are many houses in our village. हमारे गांव में बहुत सारे घर हैं। The houses are close together. ये एक दूसरे के करीब बने हुए हैं। There are small lanes between the houses. इन घरों के बीच में एक छोटी सी गलियां हैं कुछ। There are many plants and trees. यहाँ पर बहुत सारे दरख्त और पौधे हैं। अराउंड द हाउसेस यानी घरों के अतराफ बहुत सारे दरख्त और पौधे हैं। Look at in this picture, this is the view of village. This is a village of Priya. ये प्रिया का गांव है। इस गांव में छोटे-छोटे गलियों के बीच में बहुत सारे घर आपको नजर आएंगे। घरों के अतराफ दरख्त और पौधे नजर आएंगे। Daji Kaka is our neighbour. Daji Kaka उनके पड़ोसी हैं। नेबर यानी पड़ोसी। He keeps cows and buffaloes. उनके पास बहुत सारी काउज और बफेलो यानी गाय और भैंसे हैं। He milks them every day. वो उनका दूध निकालते हैं। We buy milk from him. हम उनसे ये दूध खरीदते हैं। बी यू वाई बाय यानी कि खरीदना, मिल्क यानी दूध, हम उनसे दूध खरीदते हैं। It's nice and fresh and warm. ये बहुत फ्रेश होता है, अच्छा होता है और गर्म होता है। वार्म यानी कि कुमकुमा जिसे गर्म कहेंगे, यानी थोड़ा सा गर्म, ज़्यादा नहीं। This is the view of village, Priya's village. ये प्रिया का गांव है। Question, name the things you see in the picture. तस्वीर में नजर आने वाली चीज़ों के नाम अंग्रेजी में बोलो। यहाँ पर आपको जो भी तस्वीर नजर आ रही है इनका नाम आपको बोलना है। This is a गोट यानी बकरी, वेल कुआं, ट्रीज, हाउसेस, बफेलोज, बुलक कार्ट्स यानी कि बैलगाड़ी, साइकिल, चिल्ड्रन, गर्ल, बॉय। इस तरह से आपको इसमें आने वाली तस्वीरों के नाम English में बोलने की प्रैक्टिस करना है। So here we finish our Chapter Priya in the village part one. अगले पार्ट के लिए हमारे चैनल 4G SCHOOL को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करते वक्त ऑल पर प्रेस करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।